नमस्कार मैं डॉक्तर विनाई शिवास्त हो इसमें लेक मॉरीन जैस्पर नैशनल पार्क कैनाडा से बोल रहा हूँ लेक मॉरीन कनाडा की सर्वस्रेष्ट खुबसूरत धीलों में से एक है और ये अपने अद्वुद द्रश्यावलियों के लिए पूरे कनाडा ही नहीं पलगी पूरे विश्व में जान जाती है इस लेक के चारों तरफ उंची उंची पहाडियां है और उन पहाडियों पर ग्लेशियर है इस वक मैं आपको सिर्फ ग्लेशियर दिखाऊंगा ये लगातार साथ पहाडिया है जिसमें से तीन पहाडिया बड़ी है और कुछ छोटी पहाडिया है जिन पर ग्लेशियर जमें हुए है ग्लेशियर के नीचे से ये द्रश्य बहुत ही खूसरा दिखाई पड़ रहा है बिलकुल दीना और हरा पानी इस जिल का पहाड़ों पर बरफीला ग्लेशियर जब पिघलता है तो इस जिल में आकर मिलता है दिल में आकर में आकर मिलता है प्लेख मुरीन कनाडा की सर्वस्रिष्ट जीलों में अपना प्रमो के स्थान रखती है और इस जील की उशिष्टा ये है कि चारो तरफ उची उची पहाड़ियों के ग्लेशियर के मद्धे में इस सित है और इसका हरा भरा सुरम प्राकरतिक सौंदर है इसे कनाडा की सर्वस्रिष्ट जीलों में स्थान देता है मैं डॉक्तर विनेश श्रीरास्तो मॉरिन लेक जैस्पर नैशनल पार्क कनाडा से यदि यह वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो मेरे हिस्टोरिकल वाइल टोरिजन चैनल पार इसे आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए